हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। Welcome back to knowledge ki Pathshala, जिसमें हम आपकी परीक्षा में आने वाले टॉप 30 प्रश्न को लेकर आते हैं, जो सभी तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं SSC, IBPS clerk, IBPS PO, RBI, TET, BEd, UPSC इत्यादि के लिए उपयोगी है, जो सभी तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आपका पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा का प्रधान स्रोत है? ए प्राकृतिक गैस, बी कोयला, सी खनिज तेल, डी नाभिकीय ऊर्जा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कोयला। आपका अगला प्रश्न है, कोरी निवेशिका जिस पर स्थित है वह है ए कच्छ की खाड़ी, बी खंभात की खाड़ी, सी कच्छ का लिटिल रन, डी कच्छ का रन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कच्छ का लिटिल रन। आपका अगला प्रश्न है, सेतु समुद्रम परियोजना जिन्हें जोड़ती है वे हैं ए पाक खाड़ी और पाक जल संधि, बी कुमारी अंतरीप और मन्नार की खाड़ी, सी मन्नार की खाड़ी और पाक खाड़ी, डी पाक खाड़ी और बंगाल की खाड़ी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मन्नार की खाड़ी और पाक खाड़ी। आपका अगला प्रश्न है, दक्षिण एशिया का सबसे घना बसा देश है? A Bangladesh, B Bharat, C Maldives, D Sri Lanka. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मालदीव। आपका अगला प्रश्न है, ओजोन परत मुख्यतः कहाँ अव्यवस्थित है? A troposphere, B stratosphere, C mesosphere, D ionosphere. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी स्ट्रेटोस्फीयर। आपका अगला प्रश्न है, जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत किस महाद्वीप के देशों में देखा है? A Africa, B Asia, C Latin America, D Oceanic. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी एशिया। आपका अगला प्रश्न है, एक सींग वाला गैंडा कहाँ पाया जाता है? ए अरुणाचल प्रदेश, बी पश्चिम बंगाल एवं असम, सी पश्चिम बंगाल एवं त्रिपुरा, डी अरुणाचल प्रदेश एवं असम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल एवं असम। आपका अगला प्रश्न है, नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर अवस्थित है? A Bhadra, B Bhima, C Godavari, D Krishna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कृष्णा। आपका अगला प्रश्न है, प्रदीप बंदरगाह कहाँ स्थित है? ए केरल में, बी कर्नाटक में, सी उड़ीसा में, डी पश्चिम बंगाल में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उड़ीसा में। आपका अगला प्रश्न है, कोरल रीफ या जीवाश्म पट्टी प्रायः कहाँ पाई जाती है? ए 180 से ऊपर शीतोष्ण जलवायु क्षेत्र में, बी कर्क व मकर के बीच तटीय क्षेत्रों में, सी महाद्वीपों व द्वीपों के पूर्वी पश्चिमी दोनों तटों पर, डी ठंडे समुद्रीय तटों पर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कर्क व मकर के बीच तटीय क्षेत्रों में। आपका अगला प्रश्न है, बक्सा बाघ परियोजना किस राज्य में है? A Madhya Pradesh, B Paschim Bengal, C Rajasthan, D Gujarat. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल। आपका अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध अंगुलियोनुमा क्षीर क्षेत्र कहाँ स्थित है? ए ऑस्ट्रेलिया में, बी ऑस्ट्रिया में, सी ब्रिटेन, डी संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका। आपका अगला प्रश्न है, किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? ए एशिया में, बी यूरोप में, सी ऑस्ट्रेलिया में, डी अफ्रीका में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अफ्रीका में। आपका अगला प्रश्न है, गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? A Mongolia, B Somalia, C मिस्र, डी मेक्सिको। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मंगोलिया। आपका अगला प्रश्न है, कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? A Chile Santiago, B Argentina Buenos Aires, C Uttar Korea Seoul, D Ethiopia Addis Ababa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उत्तर कोरिया सियोल। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका अगला प्रश्न है, हिमालय की श्रेणी में कौन प्राचीनतम है? ए शिवालिक श्रेणी, बी धौलाधर श्रेणी, सी निम्न हिमालय, डी बृहत हिमालय श्रेणी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बृहत हिमालय श्रेणी। आपका अगला प्रश्न है, भारत में कौन सा मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण बंजर होता जा रहा है? ए लेटेराइटिक, बी जलोढ़, सी राख, डी मरुस्थलीय बालू। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए लेटेराइटिक। आपका अगला प्रश्न है, भारत में आप्लावी वन कहाँ पाए जाते हैं? ए अरावली पर्वत श्रेणी, बी सुंदर वन, सी अंडमान, डी हिमालय के दक्षिणी ढाल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सुंदर वन। आपका अगला प्रश्न है, पृथ्वी तल की आयु लगभग कितनी पुरानी मानी जाती है? ए चार दशमलव छह मिलियन वर्ष, बी तीन सौ मिलियन वर्ष, सी एक सौ पचास मिलियन वर्ष, डी सौ मिलियन वर्ष। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चार दशमलव छह मिलियन वर्ष। आपका अगला प्रश्न है, बेगई क्या है? ए पश्चिम एशिया की जनजाति, बी मध्य एशिया में बहने वाला तूफान, सी व्यापारिक पवन, डी अमेरिका में चलने वाला चक्रवात।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पश्चिम एशिया की जनजाति। आपका अगला प्रश्न है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? A krypton, B helium, C argon, D neon. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ऑर्गन। आपका अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? A Bharat, B Japan, C Germany, D Ecuador. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इक्वेडोर। आपका अगला प्रश्न है, वायुमंडल का सर्वाधिक स्थायी तत्व है? ए नाइट्रोजन, बी जल वाष्प, सी ऑक्सीजन, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी जल वाष्प। आपका अगला प्रश्न है, लोयस पठार स्थित है? A Bharat, B Japan, C रूस, डी चीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चीन। आपका अगला प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग 29 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है? ए तीस प्रतिशत, बी पैंसठ प्रतिशत, सी अट्ठासी प्रतिशत, डी सत्तानवे प्रतिशत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सत्तानवे प्रतिशत। आपका अगला प्रश्न है, मेघगर्जन वायुमंडल की किस परत में होता है? ए ओजोन मंडल, बी क्षोभ मंडल, सी समताप मंडल, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी क्षोभ मंडल। आपका अगला प्रश्न है, सूर्य की तीव्र किरणों द्वारा झुलसने से वायुमंडल की कौन सी गैस हमारी रक्षा करती है? A argon, B ozone, C oxygen, D hydrogen. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ओजोन। आपका अगला प्रश्न है, शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती है? ए कर्क रेखा, बी भूमध्य रेखा, सी मकर रेखा, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भूमध्य रेखा। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? ए ज्वालामुखी, बी ओजोन गैस, सी भूकंप, डी नदियां। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ज्वालामुखी। आपका अगला प्रश्न है, वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है? A nitrogen, B hydrogen, C oxygen, D इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही जवाब आप कमेंट करके बताएं और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम आपके लिए कम समय में अधिक प्रश्न लेकर आते रहेंगे। Thank you for watching.